Hello दोस्तों, RANCHI TECHNICAL में आपका स्वागत है। आज हम बोर्ड को, उसका जो sunmaica sheet होता है उसको कैसे कटिंग किया जाता है और उसमें हमारा स्विच, सॉकेट, इंडिकेटर, फ्यूज कैसे फिटिंग किया जाता है वो हम देखेंगे। तो इसको फिटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें इसे मार्किंग करना पड़ता है। तो आप इसके लिए एक स्केल और पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल यहाँ पे स्केल नहीं है तो ये जो हेक्सो ब्लेड है उसी से मार्किंग कर रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले आप सॉकेट और स्विच जो भी है उसे आप इस तरह से लाइन से रख लीजिए और उसको बराबर तरीके से रखिए, कोई भी आगे पीछे नहीं होना चाहिए। और उसके बाद इसमें आपको पेंसिल की मदद से मार्किंग करना पड़ेगा। तो जो ये मार्किंग होगा ये स्विच के सेंटर पे होगा। देखिए, एक मार्किंग आपको यहाँ पे, एक ऊपर की तरफ से और दो मार्किंग आपको साइड और नीचे से करना पड़ेगा। उसी तरीके से इसके दूसरे वाले साइड में भी आपको चार मार्किंग करने पड़ेंगे, जो कि एक ऊपर और साइड से और एक नीचे के ऊपर और साइड से होगा। और जब इसका मार्किंग हो जाता है तो इसको आप स्केल की मदद से उसको बराबर तरीके से आपको मैच कर देना पड़ेगा। मतलब जो पॉइंट हमने चार पॉइंट खींचे हैं उसे आपस में हमें मिला देना पड़ेगा। तो आप इस तरीके से इसे आसानी से मिला सकते हैं। ये हमने साइड का मार्किंग किया है। अब इसके चारों तरफ से हमको इसका लाइन खींच के इसका मार्किंग करना पड़ेगा। आप स्केल के साथ में कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हेक्सो ब्लेड है। आ, अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं या बनना चाहते हैं तो कभी ना कभी आपको इस तरह का जुगाड़ वाला उपाय करना पड़ेगा, क्योंकि कभी-कभी कुछ चीज़ें नहीं होती है तो इसके जगह पे इस तरह से जुगाड़ किया जाता है। तो फ़िलहाल यहाँ पे उसी तरीके से जुगाड़ करके मार्किंग किया जा रहा है। तो ये नीचे तरीके नीचे से मार्किंग हो जाएगा। देखिए, पेंसिल से इस तरह से बराबर करके इसको मार्किंग कर दे रहे हैं। उसके बाद इसके ऊपर वाले हिस्से में भी मार्किंग कर दिया जाएगा और वहाँ पे फिर हमें कटिंग करना पड़ेगा। तो इसमें जो कटिंग करने के लिए टूल्स यूज होते हैं उसमें एक हमारा फर्मल चीज़ल जिसे हम छेनी कहते हैं उसका इस्तेमाल करना होगा। एक हैमर जिसे हथौड़ा कहते हैं उसे यूज़ करना होगा और इसके साथ में पोकर और ये जो आपका पेंसिल और स्केल है मार्किंग के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपको लाइन को बराबर करके बढ़िया से खींच लेना पड़ेगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि मार्किंग करते टाइम मार्किंग सही तरीके से नहीं होता है तो हमारा स्विच और जो सॉकेट जो हम लगाएंगे वो फिट नहीं हो पाता है, इसीलिए मार्किंग सही तरीके से करना पड़ता है। देखिए हमने पहले से इसमें कुछ बोर्ड में मार्किंग किया हुआ है, आपको दिखाने के लिए एक बोर्ड में अभी हम मार्किंग कर रहे हैं। और इन सब बोर्ड में ये जो बोर्ड है जिसमें आप मार्किंग कर रहे हैं वो आठ बाई दस का बोर्ड है। अब देखिए यहाँ पे पोकर की मदद से इसमें हम छोटा-छोटा पॉइंट दे दे रहे हैं, होल कर दे रहे हैं। ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जब हम इसे काटेंगे तो ये बोर्ड हमारा कहीं से कट ना जाए या फट ना जाए, क्योंकि ये हमेशा क्रैक होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। तो इस तरह से आप मार्क कर दीजिएगा पोकर की मदद से, तो ये क्रैक नहीं होगा। अब ये हमारा जो थर्मल चीज़ल है इसे लेके आप हैमर से इसे कर दीजिए हल्का हल्का कटिंग। और जो ऊपर वाले हिस्से में भी सेम इसी तरह का पोकर की मदद से पॉइंट दिया हुआ है, मतलब हमने उसे हैमर और पोकर लेके डॉट डॉट करके थोड़ा मार दिया है ताकि वो थोड़ा होल जैसा हो जाए और उसे हमें काटने में आसानी हो। और जो हमारा ये माइका sunmaica का जो सीट है ये कहीं से क्रैक ना हो जाए या कटे फटे ना, इसलिए इस तरह से डॉट दिया जाता है। इससे काफ़ी आसानी हो जाती है काम करने में और हमारा बोर्ड भी किसी तरह से कोई नुकसान नहीं होता है। तो इसे आपको दोनों तरीके तरफ से इस तरह से कटिंग कर लेना पड़ेगा हल्का हल्का। और इसके बाद में आपको हेक्सो का जो ब्लेड है, हेक्सो ब्लेड, उसे लेकर आपको इसे बराबर तरीके से जहाँ मार्किंग है उससे काट के अलग कर देना पड़ेगा। तो देखिए उसे इस तरह से आप फंसा लीजिए और एक साइड से इसे काटिए और उसके बाद फिर ऊपर से काटिए, नीचे से, चारों साइड से आप काट लीजिए, या आसानी से कट के निकल जाएगा और आपका बोर्ड में किसी तरह का नुकसान भी नहीं होगा, ये कटेगा फटेगा नहीं और इस अच्छी तरीके से इसमें काम हो जाएगा। तो ये सबका अपना अपना एक फंडा होता है, यही एक तरीका है जो अभी इस वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ आपको। इस तरीके से आप आसानी से बोर्ड का कटिंग कर सकते हैं। आजकल बोर्ड कटिंग करने के लिए दूसरे चीज़ों का भी इस्तेमाल किया जाता है। अभी मैं एक सिंपल तरीका जो पहले से चला आ रहा है उसी से बोर्ड कटिंग करके दिखा रहा हूँ। इस तरह से आप कीजिएगा तो आसानी से आपका काम हो जाएगा। अब देखिए बोर्ड कटिंग हो जाने के बाद कभी-कभी मार्किंग सही नहीं देने से हमारा स्विच सॉकेट सही तरीके से नहीं आता है। वो कैसे नहीं आता है वो भी दिखा रहा हूँ और उसके हमें उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा वो भी बताऊँगा। देखिए ये हमारा सॉकेट जो है पूरी तरीके से फिट नहीं हो पा रहा है, उसी तरह हमारा स्विच भी फिट नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि अगर इसमें आप मार्किंग सही तरीके से नहीं करोगे तो नहीं होगा। तो इसके लिए आपको फिर थोड़ा सा पेंसिल और स्केल लेकर मार्किंग देना पड़ेगा नीचे में और साइड से भी, जहाँ से भी आपको वो पूरी तरह से फिट नहीं आ रहा है तो। और उसे आपको फिर फर्मल चीज़र और हैमर लेकर, हथौड़ी लेकर इसे कटिंग कर देना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको साइड से थोड़ा थोड़ा कटिंग करना पड़ेगा, लंबाई की तरफ से भी और चौड़ाई के साइड से भी, दोनों साइड से आपको इसका कटिंग करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद इसको आप आसानी से फिट कर पाएंगे। तो अभी भी ये पूरी तरह से फिट नहीं हो पा रहा है क्योंकि कहीं कहीं पे ये फंस रहा है, मतलब इसे आप सही तरीके से कटिंग नहीं हुआ है। तो इसके लिए आप जो फाइल होता है जिसे हम रेती भी कहते हैं, उसकी मदद से भी आप उसे आ, रगड़ के उसे आप साफ़ कर सकते हैं। लेकिन अगर कुछ ज़्यादा ही वो कटिंग ना हुआ हो तो आपको वापस से इसी तरह से फिर से हैमर और फर्मल चीज़ल लेकर कटिंग करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप उसको बढ़िया से कटिंग कर लीजिएगा तो आपका जो स्विच सॉकेट इंडिकेटर और फ्यूज़ है वो आप आसानी से लगा पाएंगे। तो देखिए अभी ये बहुत ही आसानी तरीके से लग जाएगा। तो इस तरह से आप कर सकते हैं और मार्किंग अच्छा से दीजिएगा ताकि इस तरह कभी प्रॉब्लम ना हो। इसके साथ में देखिए हमें क्या-क्या टूल्स यूज होता है ये भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। इसमें हमारा एक हैमर यूज होगा जिसे हथौड़ी कहते हैं। इसके साथ में हमारा एक फर्मल चीज़ल, पोकल, पोकर सॉरी पोकर यूज़ होगा और हेक्सोब्लेड पेंसिल यूज़ होगा। इसी तरह का सामान लगेगा। वीडियो आपको कैसा लगा बताइएगा। मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.